हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका अपने Medhavi यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप लोगों को पता है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपना Syllabus में परिवर्तन कर दिए हैं। Syllabus में परिवर्तन किए हैं, बहुत सारी चीज़ों को चेंज किया है। तो पुराने बच्चों के लिए थोड़ा सा दुखद खबर है, लेकिन जो नए नए विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि उनको बहुत सारी चीज़ें नई इसमें देखने को मिलने वाली हैं। क्या क्या परिवर्तन हुए हैं, प्रीलिम्स का हमने एक वीडियो बना चुके हैं, प्रीलिम्स में क्या क्या परिवर्तन हुए हैं। अब देखते हैं हम मेंस में क्या क्या परिवर्तन हुए हैं। मेंस में जो परिवर्तन हुए हैं इनके बारे में देख लेते हैं। हम बिना समय गवाए इन चीज़ों को डिस्कस करते हैं। आइए सबसे पहले देख लेते हैं कि मेंस का जो पेपर है, पैटर्न है, उसमें कुछ परिवर्तन किया है या नहीं। तो देखिए, मेंस का जो पेपर है उसमें पेपर छः ही होते हैं, पहले भी वही होते थे, वन टू थ्री फोर, ठीक है, फाइव एंड सिक्स। पहले भी सिक्स होते थे, अभी भी सिक्स होते हैं। पहला जो पेपर होता था वो हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी का होता था, अभी भी वही होता है। वन फिफ्टी मार्क्स के होते थे, वही होते हैं। थ्री आवर्स का टाइम था, वही थ्री आवर्स का टाइम जो है इसमें होता है। तो इसमें कुछ परिवर्तन नहीं किया है। सेकंड पेपर में राजनीति विज्ञान, समाजशास्त्र, ये भी इसमें भी डेढ़ डेढ़ सौ नंबर का है, थ्री आवर्स का टाइम है, इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। पेपर थर्ड जो है इसमें यहाँ हुआ करता था साइंस, ठीक है, साइंस की जगह इसमें आ गया है इकोनॉमिक्स, डेढ़ सौ नंबर का, लेकिन पहले भी दो पार्ट्स में पेपर होता था, वन फिफ्टी वन फिफ्टी का, तो ये दो पार्ट्स में ही होता है अभी भी, और ये भी थ्री आवर्स का होता है। क्लियर है? तो इसमें कोई चेंज नहीं किया गया है। अब हम बात करते हैं पेपर फोर्थ, नीति शास्त्र या एथिक्स की। ठीक है, एथिक्स का जो पेपर था इसमें आपका दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, लोक प्रशासन, ये वाला पॉइंट्स पहले से थे, अभी भी हैं, लेकिन एथिक्स का पेपर में इन्होंने जो मेजर चेंजेस किए हैं वो किया है, पहले एथिक्स का पेपर होता था टू हंड्रेड का, अब इसको इन्होंने बांट दिया है दो पार्ट्स में। जो पे, पेपर पार्ट फर्स्ट है, ठीक है, जो पार्ट फर्स्ट है वो और पार्ट सेकंड है, तीन घंटे का पेपर है, अभी भी, पहले भी तीन घंटे का ही होता था, लेकिन टू हंड्रेड जो था वो मेन जो था उसका मार्क्स जो थे दो सौ के थे, अब ये कितना हो गया है, डेढ़ डेढ़ सौ, तीन सौ नंबर का हो गया है। तो मतलब इसमें जो सेकंड पार्ट है वो पूरा नया ऐड किया गया है। ठीक है, इसको हम बाकी डिटेल में अभी नीचे देखने वाले हैं। हिंदी का पेपर में दो सौ नंबर का था, हिंदी के पेपर में टाइम चेंज किया गया है, ये तीन तीन घंटे का हुआ करता था। ठीक है, बहुत सारे बच्चे आधा घंटे एक घंटे वैसे ही टाइम पास किया करते थे, अब इसमें जो है तीन घंटे का होता था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब उसको उन्होंने घटाकर दो टू आवर का कर दिया है। ऐसे का पेपर जो है हिंदी में निबंध लिखना है हमको, प्रारूप लेखन है वो हिंदी में ही लिखना है। ये हमारा सौ नंबर का होता था, अभी भी सौ का है, लेकिन इसमें टाइम टू our का मिलता था, इसमें उन्होंने टाइम को इंक्रीज किया है, मतलब इसमें शब्दावली जो है वो आपकी बढ़ा दी गई है। ढाई घंटे का आपका ऐसे का पेपर होगा। पहले हमारा जो था वो होता था फोर्टीन हंड्रेड का मेंस, लेकिन अब 14 का ना होकर अब कितने का होगा, 1500 का मेंस होगा। कितने का होगा, 1500 का। क्यों? क्योंकि आपका एथिक्स का जो पूर्णांक है वो 200 से बढ़कर कितना हो गया है, 300 शब्द, 300 मार्क्स हो गया है, ठीक है। इसके बाद इंटरव्यू की बात कर लेते हैं। इंटरव्यू अभी हमारा 175 का होता था। इंटरव्यू कितने का होता था, 175 का, और टोटल होती थी मेरिट जो हमारी बनती थी वो 1575 से बनती थी। कितने से बनती थी, 1575 से हमारी मेरिट बनती थी। लेकिन अब जो है इन्होंने कर दिया है, मेंस हो गया है 1500 का और 185 का आपका हो गया इंटरव्यू, और मेरिट जो बनेगी वो 1685 से बनने वाली है। आपकी मेरिट जो बनने वाली है वो 1685 से बनने वाली है। तो पूर्णांक बदल गया है भाई लोगों, याद रखिएगा अच्छे से। अब पुराना पैटर्न जो है वो चेंज हुआ है, ठीक है। तो मतलब पेपर का पैटर्न ही चेंज कर दिया गया है, पूर्णांक भी चेंज कर दिया गया है, ठीक है। तो आगे हम देख लेते हैं टोटल अंक जो है 1685 का आपका आने वाला है मेंस। अब इनके जो क्वेश्चन संख्या थी उसमें क्या परिवर्तन हुआ है वो भी देख लेते हैं। देखिए शुरुआत के जो तीन पेपर होते थे जनरल स्टडी के, इनमें हमारे जो तीन पेपर शुरुआत के जनरल स्टडी के हैं उनमें कैसे क्वेश्चन नंबर रहने वाले हैं, क्या क्या क्वेश्चन रहने वाले हैं, कैसे रहने वाले हैं, तो देख लेते हैं। इसमें जो अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे वो पंद्रह प्रश्न आएंगे और हर प्रश्न जो आएगा वो दो नंबर का आएगा। पहले ये तीन नंबर का हुआ करता था, तीन को हटा के क्या कर दिया है, दो नंबर का कर दिया है, ठीक है। बीस शब्द शब्द लिमिट वैसी है, पूर्णांक जो है तीस का होगा, ठीक है ना। तो मतलब आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न जो आएंगे, ठीक है, वो आएंगे कितने के, तीस नंबर के, ठीक है। लघुत्तरीय प्रश्न जो आने वाले हैं वो दस क्वेश्चन आने वाले हैं। ये सात नंबर का होगा। देखिए ये आता था पांच नंबर का, 2019 में आता था ये कितने का, छह नंबर का, फिर 2021 20 21 में कर दिया गया इसको सात नंबर का, और अभी वर्तमान में इसको छः सॉरी पाँच नंबर का, और वर्तमान में इसको कर दिया गया सात नंबर का। तो सात नंबर के जो है दस प्रश्न आने वाले हैं और इनकी जो वर्ड लिमिट रहेगी वो साठ रहेगी। टोटल जो पूर्णांक मार्क्स आएगा आपका सत्तर नंबर का, ठीक है। दीर्घोत्तरीय प्रश्न जो आएंगे पांच क्वेश्चन आने वाले हैं दस नंबर के दो सौ शब्दों के। ये दस नंबर की जगह पहले ग्यारह हुआ करता था, ग्यारह को हटा के इन्होंने क्या कर दिया दस, शब्द लिमिट वही है, और ये हो गया पचास नंबर का। टोटल हो गया पूर्णांक आपका एक सौ पचास, मतलब जो पार्ट वाइज रहेगा वन फिफ्टी का आने वाला है। शुरुआत के तीन पेपरों में वो इस तरीके से आपका पेपर पैटर्न रखा गया है। क्वेश्चनों का जो वर्ड पैटर्न रखा गया है, मार्क्स का पैटर्न रखा गया है, वो इस तरीके से रखा गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम। चलिए आगे देखते हैं।
देखिए अब जो पेपर फोर्थ है उसका पैटर्न चेंज हुआ है क्योंकि उसमें एक नया जो है पार्ट जुड़ा है। तो वो पेपर फोर्थ में क्या परिवर्तन हो गया कि जो अति लघुत्तरीय प्रश्न आते थे वो आएंगे सोलह, हर क्वेश्चन का मार्क्स रहेगा दो, बीस शब्द में लिखना होगा, मतलब टोटल पूर्णांक आएंगे वो कितना थर्टी टू मार्क्स जो है उनका टोटल आएगा। जो अति लघुत्तरीय, जो लघुत्तरीय प्रश्न हैं उनकी बात कर लेते हैं। आठ क्वेश्चन आने वाले हैं, सात मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा, टोटल आएंगे वो साठ मार्क्स के, ठीक है। और जो टोटल जो वर्ड है वो साठ रहेगा और जो टोटल मार्क्स होंगे उनके वो सेवेंटी सिक्स होंगे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएंगे उनको देख लेते हैं, वो चार क्वेश्चन आने वाले हैं। ये ग्यारह नंबर का एक क्वेश्चन होगा। उधर जो है हमारा पूछा गया है दीर्घ उत्तरीय का वो है दस नंबर का, और यहाँ पूछा गया है शुरुआत के तीन पेपरों में दस का, यहाँ ग्यारह का होगा। तो ये जो है दो सौ शब्दों में लिखा जाएगा और ये चवालीस नंबर का टोटल होगा, ठीक है। एक केस स्टडी आने वाली है, तो दो पार्ट्स हैं, मतलब दो केस, केस स्टडी मतलब आपका थर्टी सिक्स मार्क्स का जो आएगा वो केस स्टडी आएगा, ठीक है। क्लियर है? कितने का? थर्टी सिक्स मार्क्स का जो क्या आने वाला है आपका केस स्टडी आने वाला है। क्लियर है? तो ये पार्ट ए का है, ऐसे ही पार्ट बी का आने वाला है। क्लियर? तो इसमें बहुत ज़्यादा वैसा परिवर्तन नहीं किया गया है। इसके बाद हम देख लेते हैं जो आपका आ, पेपर थर्ड है, इसको दे सॉरी जो हमारा ऐसे का है, क्योंकि हिंदी में बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं किया गया है। ऐसे में जो आपका टाइम बढ़ा दिया गया है, दो घंटे की जगह ढाई घंटे कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि आपका एक ऐसे आएगा जो पचास शब्द का आएगा, पचास नंबर का आएगा, सौ शब्द का आएगा। दूसरा जो ऐसे आएगा वो पाँच सौ शब्द का आएगा, बीस मार्क्स का आएगा। प्रारूप लेखन इसमें आएगा, पाँच सौ शब्दों में प्रारूप लेखन करना है आपको, और प्रतिवेदन बनाना है ढाई सौ शब्दों में, ये पंद्रह पंद्रह नंबर के आने वाले हैं, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें जो है आपको परिवर्तन किया गया है, पेपर के मोड में चेंज किए गए हैं। अब आपको अब जो मेन चीज़ है उसकी हम डिस्कस कर लेते हैं कि सिलेबस। अब सिलेबस में जो मेन बदलाव हुआ है वो तो सिलेबस में ही हुआ है। तो पुराने सिलेबस में और नए सिलेबस में क्या-क्या बदलाव हुए हैं इनको हम देख लेते हैं कि पुराना सिलेबस हमारा मेंस का कैसा था और नया सिलेबस हमारा मेंस का कैसा है। चलिए तो पेपर फर्स्ट की हम बात कर लेते हैं। पेपर फर्स्ट में हिस्ट्री आता था पार्ट ए में, अभी भी हिस्ट्री आता है, ठीक है, अभी भी हिस्ट्री है। अब इसमें पेपर फर्स्ट देख लेते हैं, तो इसमें यूनिट वन जो है वो यूनिट वन का जो ये पोर्शन था ये तो यूनिट वन में ही था, लेकिन ये वाला जो पोर्शन था ये यूनिट टू में था। तो वन जो पहले की वन प्लस जो सेकंड यूनिट को मिला के दोनों को एक ही मिला के बना दी गई है एक यूनिट, मतलब दो यूनिट को मर्ज करके क्या बना दिया गया है, एक यूनिट कर दिया गया है। क्लियर। इसके बाद जो यूनिट टू है ये पूरा नया जोड़ा गया है। अब इसमें इसमें देख लीजिए, प्राग ऐतिहासिक काल की बात करेगा, अधि ऐतिहासिक काल की बात करेगा, मध्य प्रदेश के संदर्भ में करना है। अब इसमें उन्होंने राजवंशों के नाम लिख दिए हैं कि गर्दभिल्ल वंश के बारे में बताइए, नाग वंश, औलिकर वंश, आपका परिव्राजक वंश, उच्चकल वंश, ठीक है, कच्छप घात वंश, जो है गुर्जर प्रतिहार, कलचुरी, चंदेल, परमार, ये सारी जो गोंडवाना डायनेस्टी हैं, मतलब आपकी यूनिट टू जो है वो पूरी यूनिट टू ही क्या करी गई है, नई यूनिट ऐड कर दी गई है, ठीक है। यूनिट जो दो जो है वो पूरी ऐड कर दी गई है और यूनिट पहले पुराना एक और दो को मिला के मर्ज कर दी गई है और नई यूनिट दूसरी रख दी गई है। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं हम। यूनिट थर्ड में कोई परिवर्तन नहीं है, as it is unit third वही रखी गई है। यूनिट फोर्थ में भी कोई परिवर्तन नहीं है, वैसा ही यूनिट फोर्थ रखा गया है। यूनिट फिफ्थ की बात कर लेते हैं। यूनिट फिफ्थ जो है आपकी, उसमें जो ये वाला पोर्शन है जनजातीय नायकों का संघर्ष, ये चीज जो है वो नई ऐड की गई है, ठीक है। संघर्ष, इतिहास, योगदान, राजवंश, इसमें नाम ऐड कर दिए गए हैं, शंकर शाह, रघुनाथ शाह, ठीक है, रानी दुर्गावती, भीमा नायक, ख्वाजा नायक, टांट्या भील, ठीक है, जो है गंजन सिंह कोरकू, ये सब जो है नए नए नाम जो है इसमें इंट्रोड्यूस कर दिए गए हैं। तो ये जो एक पोर्शन है आपका यूनिट फिफ्थ का सेकंड पार्ट, वो भी है आपका इसमें ऐड किया गया है, ठीक है ना, ठीक है। पहले उतना नहीं था, अब उतना हो गया, तो ये पांच यूनिट कर दिया गया है। अच्छा, पहले एक और चीज़ थी, पहले इन्होंने डिसाइड कर दिया था कि हर यूनिट से तीस तीस नंबर का आएगा, लेकिन इस बार वो लाइन आपके सिलेबस में नहीं है। अब आपको डेढ़ सौ नंबर का कहीं से भी किसी भी यूनिट से ज़्यादा और कम आ सकता है, इसका कोई फिक्स क्राइटेरिया उन्होंने नहीं रखा है। क्लियर। चलिए आगे देख लेते हैं। <clears throat> अब पेपर वन का PART 2 जो है उसमें क्या ऐड हुआ है वो देख लेते हैं, उसमें कौन कौन सी नई चीज़ ऐड हुई है। तो इसमें से वर्ल्ड ज्योग्राफी जो है पूरा हटा दिया गया है, विश्व भूगोल जो है पूरा हटा दिया गया है PART 2 से। क्या हटा दिया गया है? विश्व भूगोल जो है उन्होंने पूरा हटा दिया गया है, ठीक है। अब जो यूनिट सेकंड थी उसको यूनिट फर्स्ट बना दिया गया है, ठीक है। भारत का भूगोल, इसमें क्या क्या ऐड हो गया है, इसमें जो प्राचीन भारत का भूगोल और ज्ञान जो है ये वाला पॉइंट नया ऐड किया गया है, ठीक है। बाकी लगभग जो है सेम रखा गया है। इसके बाद इसमें एक और चीज़ जो की गई है, भारत की मिट्टियों, मिट्टियाँ, उनका प्रकार एवं उनका वितरण किस प्रकार से है, ये नया चीज़ किया गया है। इसमें ये तापमान शब्द जलवायु में नया ऐड हुआ है। ऊपरी वायु परिसंचरण, परिसंचरण में जेट स्ट्रीम जो है आपका ऐड कर दिया गया है, ठीक। ऊपरी वायु परिसंचरण में जेट स्ट्रीम जो है वो आपका नया चीज़ ऐड कर दिया गया है। इसके बाद जो ये वाला पॉइंट है ये भी लगभग पूरा ऐड किया गया है, क्योंकि इसमें जो नई चीज़ ऐड कर दी है, अल्लीनो नालिनो, दोलन सिद्धांत और भी पश्चिमी विक्षोभ, महासागर, ये सब चीज़ें जो है ये पूरा ऐड कर दिया गया है, ठीक है। मतलब यूनिट पार्ट बी की यूनिट फर्स्ट में कई सारे चेंजेस जो हैं आपको देखने को मिलेंगे।
अब दूसरी बात करते हैं, दूसरी यूनिट का क्या है, तो दूसरा यूनिट जो है वो पूरा ही ऐड किया गया है, पूरा नया यूनिट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें देखिए अभी गवर्नमेंट भी प्रमोट कर रही है मोटे अनाजों को, मिलेट्स वगैरह को, इन सब का जो है हरित क्रांति वगैरह जो है सब सारी चीज़ें जो उन्होंने इसमें खाद्य सुरक्षा सब कुछ ऐड कर दिया है। तो ये दूसरी यूनिट जो है पूरी ऐड किया है, ठीक है। इसके बाद थर्ड यूनिट देख लेते हैं, थर्ड यूनिट भी पूरा ऐड हुआ है। तो जो हमारा पेपर फर्स्ट का पार्ट बी में मेजर चेंजेस देखने को मिलता है, तो पेपर फर्स्ट का पार्ट भी मेजर चेंजेस हुए हैं उसमें, यूनिट थर्ड भी पूरी चेंज हुई है और यूनिट फोर्थ भी पूरा ऐड हुआ है, ठीक है। मतलब फर्स्ट यूनिट में कुछ परिवर्तनों के साथ बाकी की दो यूनिटें जो हैं वो पूरे ऐड कर दी गई हैं, क्लियर। तो इनको आपको याद रखना है, ये चार यूनिट तक उन्होंने ऐड कर दिए हैं, सारी यूनिट जो है परिवर्तन हुए हैं उसमें। अब फिफ्थ यूनिट देख लेते हैं। अब फिफ्थ यूनिट में जो है हमारा मध्य प्रदेश का भूगोल था, अभी भी वैसा ही है, लेकिन इसमें भी कुछ चीज़ें जोड़ दिया है। जैसे ये वाली लाइन जोड़ी गई है नई, मध्य प्रदेश की नदियां और उनकी सहायक नदियां जो हैं, इनमें से क्वेश्चन पूछा जाएगा। मध्य प्रदेश की प्रमुख फसलें, सिंचाई परियोजना, ये सब जो है नया जोड़ा गया है, ठीक है। कुटीर और लघु उद्योग वाला पोर्शन ये नया जोड़ा गया है। और जो मध्य प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि, वितरण और घनत्व जो है, ये वाला पोर्शन नया जोड़ा गया है। तो सबसे ज़्यादा मेजर पोर्शन हमको पार्ट ए में तो देखने को नहीं मिलता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि पार्ट ए में एक यूनिट नहीं बनाई गई है, लेकिन इसमें तीन यूनिट नहीं बनाई गई हैं और बाकी की दो यूनिट में कुछ कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो चेंजेस तो हुए हैं, पार्ट बी, पार्ट जो है ए जो और बी, दोनों बी पार्ट तो लगभग पूरा ही चेंज कर दिया गया है। अब हम दूसरा पेपर देख लेते हैं। पेपर टू में जो हमारा था उसमें सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल देख लेते हैं। हमारा पेपर बी का पार्ट ए, उसमें क्या क्या चेंजेस हुए, सॉरी पेपर टू का पार्ट ए देख लेते हैं। देखिए <clears throat> द्वितीय प्रश्न पत्र का जो पार्ट ए है इसमें हम देख लेते हैं। पहले उन्होंने खंड ए में रखा है संविधान, शासन व्यवस्था, राजनीतिक एवं प्रशासनिक संरचना, पहले भी वही था। अब इसमें जो पहला जो यूनिट थी उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, एज इट इज़ रखा है। यूनिट टू में भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, एज इट इज़ रखा है। यूनिट थ्री में भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, लेकिन इसमें एक चीज जोड़ दी गई है, क्या, देवी अहिल्या जी का नाम जो है, देवी अहिल्याबाई होलकर का नाम जो है ऐड कर दिया है, ठीक है ना। इसके बाद हम बात करते हैं यूनिट फोर। यूनिट फोर में जो है आपका बहुत सारी चीज़ें ऐड की गई हैं, जैसे मध्य प्रदेश का पुनर्गठन, ये वाला पॉइंट पूरा ऐड किया गया है। राज्यपाल की नियुक्ति शक्ति, मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का गठन, ये वाला पूरा पॉइंट ऐड किया गया है। मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय क्षेत्राधिकार, ये वाला पूरा पॉइंट ऐड किया गया है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट जो हैं वो आपके ऐड किए गए हैं। मध्य प्रदेश का जो लास्ट वाला जो पॉइंट है ये बस पुराना है, ठीक है।
और इसमें भी एक जो है बाल आयोग नई चीज ऐड कर दी गई है, ठीक है। तो आपका पेपर थर्ड के पार्ट ए में बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुए हैं, शुरुआत की तीन यूनिट लगभग सेम है, कुछ आंशिक परिवर्तनों के साथ। चलिए आगे देख लेते हैं, यूनिट फिफ्थ देख लेते हैं। यूनिट फिफ्थ में क्या परिवर्तन हुआ है, तो यूनिट फिफ्थ जो है वो पूरा नया जोड़ा गया है। पार्ट ए में एक यूनिट नई जोड़ दी गई है, मध्य प्रदेश का प्रशासन वाला पोर्शन जो है वो पूरा जोड़ दिया गया है, ठीक है। सचिवालय, मुख्य सचिव, ये सब जो पोर्शन है पूरा जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो इनको याद रखिएगा, क्लियर। तो ये जो है यूनिट फिफ्थ जो है वो पूरी ऐड हुई है, क्लियर। तो पेपर टू पार्ट ए में यूनिट फिफ्थ पूरा ऐड हुआ है, बाकी आंशिक परिवर्तन कुछ यूनिटों में किए गए हैं, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं। अब मैंने इनको आ, मार्क किया हुआ है, आप उसको मार्क कर लें अपने पेपर में, अपने जो सिलेबस है उसमें मार्क कर लें। अब इसमें हम बात करते हैं यूनिट टू, सॉरी पेपर टू का भाग दो या भाग बी जो है हम देख लेते हैं। इसमें क्या हुआ है, समाजशास्त्र वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन जो है पूरा ऐड किया गया है, देखिए, ठीक है। ये यूनिट पूरी ऐड की गई है नए तरीके से। यहाँ पहले होता था इकोनॉमी वाला पोर्शन इसमें था, ठीक है, इकोनॉमिक्स जो था पार्ट बी में आता था, लेकिन इसको ये पूरा नया ऐड कर दिया गया है। दूसरा दूसरा यूनिट भी पूरी तरीके से ऐड कर, कर दिया गया है इसमें, ठीक है। मतलब फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है पेपर टू की पार्ट बी की जो है वो चेंज की गई है। तीसरा यूनिट पूरा ऐड किया गया है, चौथा यूनिट पूरा ऐड किया गया है। तो ये चार यूनिट जो है ध्यान से रखिएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये पूरी नई यूनिट जो है इंट्रोड्यूस की गई है, क्लियर। पूरी चार यूनिट जो है पेपर टू के पार्ट बी के, तो मतलब फर्स्ट पेपर का पार्ट बी में भी मेजर चेंजेस किए और सेकंड पेपर के पार्ट बी में भी मेजर चेंजेस किए हैं। चलिए अगला लास्ट यूनिट देख लेते हैं हम। लास्ट यूनिट में क्या है, मानव संसाधन विकास एवं सामाजिक कल्याण की जो योजनाएं हैं उनके बारे में, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर दी गई हैं, जैसे जी ट्वेंटी पूरा ऐड कर दिया गया है, उसका विजन क्या है, स्कूली शिक्षा वगैरह ऐड कर दिया गया है। इसमें एक ये वाला पॉइंट भी ऐड किया गया है, बालिकाओं की शिक्षा से जुड़े मुद्दे, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन जो है ऐड किए गए हैं। और एक और जो है मध्य प्रदेश की लोक संस्कृति, ये पॉइंट इसमें नए ऐड किए गए हैं यूनिट फिफ्थ में, ठीक है। तो आपको याद करके रखना है कि किस यूनिट में क्या दिया गया है, क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं। तो हमारे पेपर फर्स्ट और सेकंड में क्या है ये मैंने आपको नोट डाउन करा दिए हैं, मैंने मार्क किया हुआ है, आप भी अपने सिलेबस में मार्क कर लें।
अब देखिए जो पेपर थर्ड है उसकी बात कर लेते हैं। पेपर थर्ड का पार्ट ए जो होता था वो उसमें साइंस आता था पहले, लेकिन उसको पूरी तरीके से हटा दिया गया है और उसमें जोड़ दिया गया है इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन, ठीक है। इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन जो जोड़ा गया है तो उसमें देख लीजिए क्या-क्या परिवर्तन हुए हैं। तो ये पूरा ही जोड़ा है वैसे तो, फिर भी इसमें जो नई चीज़ है जो भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं प्लस विकसित भारत जो है वो दो हज़ार सैंतालीस तक ये वाले पोर्शन जो है जोड़ा गया है। ये पॉइंट पहले से थे, ये दो पॉइंट पहले से थे, बाकी का बहुत सारी चीज़ें स्टार्टअप इंडिया और कृषि प्रसंस्करण वगैरह इसमें जोड़ दिया गया है। क्लियर? तो फर्स्ट यूनिट जो है उसमें चेंजेस हुए हैं। अब सेकंड यूनिट देख लेते हैं, कराधान नीति एवं परिदृश्य, इसमें क्या-क्या परिवर्तन हुए हैं। तो इसमें जो पोर्शन जुड़ा है ये वाली लाइन, लोक व्यय वाली वाली लाइन जो है ना, कराधान घाटा प्रबंधन, ये वाली लाइन जो है नई जोड़ी गई है, ठीक है। इसके बाद आपका अनौपचारिक अर्थव्यवस्था जो है ये वाली पोर्शन एक नया जोड़ा गया है। खाद्य सुरक्षा इसमें नया जोड़ा गया है, ठीक है। और इसमें आपका ये वाला पॉइंट मूल्य संरचना एवं दशा दिशा वाला जो पॉइंट है वो पूरा जोड़ा गया है। निर्यात प्रोत्साहन, आयात और प्रति जो है स्थापन वाला जो पोर्शन है वो ये नया जोड़ा गया है। तो ये कुछ कुछ पॉइंट जो हैं आपके नए जोड़े गए हैं। इसके बाद जो इसमें कुछ ये पहले से भी ऑलरेडी मौजूद थे। इसके बाद यूनिट थ्री देख लेते हैं। इसकी यूनिट थ्री में क्या परिवर्तन है। मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था का अवलोकन, ये अभी भी वैसा ही है, लेकिन इसमें जो पहला वाला पॉइंट है क्योंकि पहले से और मौजूद था, मध्य प्रदेश में राज्य घरेलू उत्पाद के प्रति आय व्यय में वृद्धि, आत्मनिर्भरता मध्य प्रदेश और जिला एक जिले एक उत्पादन कार्यक्रम जो है, ठीक है, उसको हमको देखना है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्शन वाला जो जो प्लान है वो उसके बारे में हमको इसमें डिस्कस करना है। तो ये जो पॉइंट है ये नया जुड़ा है, ठीक है। तो पेपर थ्री के कुछ कुछ पोर्शन हमें लग रहा था ना कि हमने साइंस हटा दिया है तो उसमें बहुत कुछ नया आ जाएगा, तो बहुत कुछ नया नहीं आया है, बस पेपर शिफ्ट किया है, टू से कहाँ कर दिया है, थ्री कर दिया है, ठीक है ना। इसके बाद हम देख लेते हैं अगला यूनिट फोर क्या किया है, इसमें क्या क्या चेंज किया गया है। देखिए यूनिट फोर जो है वो उसमें मैक्सिमम चीज़ें जोड़ी गई हैं, ठीक है। यूनिट फोर जो है मैक्सिमम नहीं, पूरा ही यूनिट फोर जो है वो नया है। क्या है यूनिट फोर जो है, नहीं चल रहा, यूनिट फोर जो है वो पूरा ही जोड़ा गया है, क्लियर है। यूनिट फोर जो है पूरा जोड़ा गया है और यूनिट फिफ्थ है ये भी नया, देखिए यूनिट जो है सांख्यिकी वाला पोर्शन, तो ये यूनिट फोर और फिफ्थ जो है नए जोड़े गए हैं। तो पेपर थ्री पार्ट की यूनिट थ्री में, यूनिट फोर में और यूनिट फाइव में मेजर चेंजेस किए गए हैं। यूनिट थ्री में भी बहुत सारे पार्ट जोड़े गए हैं, एमएसएमई वगैरह जो है पारंपरिक उद्योग वाले जो पोर्शन है वो जोड़ा गया है। तो बहुत सारा परिवर्तन जो है पार्ट थ्री में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो तीन यूनिट होती थी वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो वाली होती थी और उनको हटाकर इन्होंने क्या कर दिया है, इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन कर दिया है। तो ये पूरा पार्ट नया बना दिया गया है। अब इसके बाद हम देख लेते हैं यूनिट पेपर थ्री का पार्ट बी। अब पार्ट बी में क्या क्या चीज़ें हैं। पार्ट बी में विज्ञान के अनुप्रयोग, ये वाली नई चीज़ जुड़ गई, ये पहले नहीं हुआ करती थी, ठीक है। इसमें एक जो है इथनोबायोलॉजी जो है वो एक नया पोर्शन जुड़ गया, ये पहले नहीं हुआ करता था, ठीक है। इसके बाद आपका ये वाला जो पूरा पॉइंट था प्राचीन में, देखिए इन्होंने पूरे जो खगोल शास्त्री व्यक्ति थे हमारे या हमारे आयुर्वेदाचार्य थे उनके नाम लिख दिए। बारह मिहिर जो है, ब्रह्मगुप्त है, भास्कराचार्य हैं, इनके सबके नाम जो है इन्होंने ऐड कर दिए हैं। तो ये वाला पोर्शन जो है पेपर यूनिट का फर्स्ट जो है ये वाला पॉइंट पूरा ही जुड़ा है, ठीक है। तो ये नया पॉइंट एक आ गया है आपके साइंस में। इसमें से देख लेते हैं बाकी चीज़ें क्या हैं। यूनिट टू बात करते हैं कंप्यूटर की। तो यूनिट टू जो है इसमें आपकी कंप्यूटर की जो है एक तो ये पोर्शन जोड़ दिया है, लैंग्वेज वाला पॉइंट जोड़ दिया है, ठीक है। अब आपको सी प्लस प्लस जावा पढ़ना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा ट्रांसलेटर क्या होता है, आपको पढ़ना पड़ेगा कंपाइलर क्या होता है, इंटरप्रेटर क्या होता है, असेंबलर क्या होता है, इन सबको पढ़ना पड़ेगा। तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत छोटी सी चीज़ है। इसके बाद कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला पोर्शन इसी में जोड़ दिया गया है, ठीक है। और <clears throat> इसमें कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं किया गया है, लेकिन जो गणितीय विज्ञान आने वाला है इसमें आपका ज्यामिति वाला जो पोर्शन जो है वो टेक्नोमेट्री वाला पोर्शन एक और नया चीज़ जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो ये मेजर चेंजेस जो हैं वो आपके यूनिट टू में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं यूनिट थ्री की, पेपर थ्री की यूनिट पार्ट बी की यूनिट थ्री, इसको देख लेते हैं। इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं क्योंकि इसमें पूरा जो है सोपा देख देखा गया है, होमोपैथोलॉजी का जो पूरा पूरा पोर्शन देखा गया है। इसमें one nation one health system policy 2030 ये नया पॉइंट जोड़ा गया है, ठीक है। इसके बाद और क्या जोड़ा गया है, आयुर्वेद वाला जो है पूरा पोर्शन जोड़ा गया है, केंद्र राज्य जिला और जो इनकी पॉलिसीज हैं इनको पूरा जोड़ा गया है, ठीक है, क्लियर। इन सबको आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। योग वाला पूरा टॉपिक जोड़ा गया है, पंचकर्म, सिद्धांत, अष्ट, अष्ट, अष्टांग योग, षटकर्म, ये सब जो है ये पूरा पोर्शन जोड़ा गया है, ठीक है, ये पूरा पोर्शन जोड़ा गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी जोड़ी गई हैं। और ये लास्ट वाले में इनका वैज्ञानिक और महत्व जोड़ दिया गया है, षट योग संस्कार जो था पहले से था, इसकी ये सारी चीज़ें जोड़ दी गई। अब इसके बाद हम बात करते हैं यूनिट फोर। तो यूनिट फोर में क्या चेंजेस किए गए हैं, यूनिट फोर जो है वो पूरा ही यूनिट फोर जोड़ा गया है। यूनिट फोर क्या जोड़ा गया है, पूरा यूनिट फोर नया कर दिया गया है। पेपर थ्री के पार्ट जो है बी में नया यूनिट फोर जो है वो जोड़ा गया है, ठीक है।
चलिए आगे देख लेते हैं। यूनिट फिफ्थ में भी कुछ कुछ चीज़ों को चेंज किया गया है, जिसमें देख लेते हैं जनस जो है ये वाला पॉइंट जोड़ा गया है, इसमें ये वाला पॉइंट जो है पूरा ही लगभग जोड़ा गया है, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। और विलुप्त काय प्रजातियां और ये सब जो है लुप्त प्राय और विलुप्त प्राय प्रजातियां जो है वो हमारा पोर्शन एक नया जोड़ा गया है, ये वाला भी पोर्शन आपको देख लेना है, ठीक है। इसमें और क्या जोड़ा गया है तो वो हम देख लेते हैं। जो नीचे वाले पोर्शन है, ये वाली पॉइंट्स की लाइन जो है वो सारी जोड़ी गई हैं, जैसे ये वाला पॉइंट जोड़ा गया है, ये वाला पॉइंट जोड़ा गया है, ठीक है, ये वाला पॉइंट जोड़ा गया है, ठीक है, और ये वाला पॉइंट जोड़ा गया है। तो ये नीचे के जो चार पांच पॉइंट हैं इनमें से मैक्सिमम चीज़ें जोड़ी गई हैं। तो ये पेपर थर्ड का जो है ये सब चीज़ें आपको मिल जाती हैं। पेपर थर्ड पूरा कंप्लीट। पेपर थर्ड को इन्होंने बहुत अच्छा कर दिया है। अब इसमें इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन कर दिया गया है, साइंस का पोर्शन हटा दिया है, कम कर दिया है, टेक्नोलॉजी का पोर्शन जोड़ा गया है, कुछ कुछ चीज़ें जोड़ी गई हैं, कुछ कुछ चीज़ों को हटा दिया गया है। अब हम बात करते हैं पेपर फोर्थ की, क्योंकि मेजर पोर्शन आपको पेपर फोर्थ में देखने को मिलता है। पेपर फोर्थ की जो यूनिट थी पहले, क्योंकि पेपर फोर्थ जो है दो सौ नंबर का आता था, उनको जोड़ दिया गया है। इसमें कुछ नाम नए जोड़ दिए गए हैं, जैसे भरथरी का नाम नया जोड़ दिया गया है, जैसे संत रविदास का नाम नया जोड़ दिया गया है, जैसे देवी अहिल्या का नाम नया जोड़ दिया गया है। ये सारे नाम जो है अलग जोड़ दिए गए हैं, ये पहले से था। इसमें दूसरी यूनिट जो है पेपर फोर्थ के पार्ट ए में कर दिया गया है और इसको नई यूनिट की जो है राष्ट्र निर्माण की नैतिक अवधारणाएं जो है वो जोड़ दिया गया है। तो पेपर यूनिट जो है टू पूरी जुड़ गई है। यूनिट थ्री में कोई बहुत परिवर्तन नहीं आया है, बस इसमें एक चीज़ पॉइंट जोड़ दिया गया है, मनोविकार एवं मनोचिकित्सा वाला पॉइंट जोड़ जोड़ा गया है। बाकी का जो है सारी चीज़ें सेम है, ठीक है। अब देख लेते हैं हमारा जो यूनिट फोर्थ है। यूनिट फोर्थ में भी बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं। यूनिट फोर्थ में ये पहला वाला पॉइंट जो है मानवीय आवश्यकताएं और अभिप्रेरणा वाला पोर्शन जो है वो जोड़ा गया है। इसके अलावा बाकी कुछ परिवर्तन नहीं किया गया है। और केस स्टडी पहले भी आता था, अभी भी आता है। तो मतलब यूनिट फोर जो हमारा एथिक्स था उसमें कुछ बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं किया गया है, लेकिन पहले ये एथिक्स इतना ही आता था 200 मार्क्स का, ठीक है। इसमें से 200 नंबर का आता था, कुछ चीज़ों को हटा दी गई हैं भले ही, लेकिन ये जो हमारी यूनिट फाइव थी, इन फाइव यूनिट से हमारा जो एथिक्स है वो 200 नंबर का आता था। अब इसको 150 का कर दिया है और इसी में कुछ नई चीज़ें और ऐड की गई हैं, जैसे कि हम आपको बता देते हैं क्या चीज़ें ऐड की गई हैं। मतलब पूरा पार्ट क्या ऐड किया गया है, पूरा पार्ट बी मतलब एथिक्स का जो पूरा पार्ट बी है वो पूरा ही पार्ट बी क्या किया गया है, नया ऐड किया गया है। इसको इसमें इसको पूरा आपको पढ़ना पड़ेगा। एथिक्स का पार्ट बी पूरा ही नया है, पांचों यूनिट नहीं है, इसकी केस स्टडी भी पढ़नी पड़ेगी आपको, तो पार्ट भी पूरा ऐड किया गया है। हिंदी में हम देख लेते हैं, हिंदी में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं किया गया है, अलंकार की जगह रस वगैरह चेंज कर दिया है, अलंकार की जगह क्या चेंज कर दिया है, रस कर दिया है। इसमें प्रशासनिक शब्दावली, मानक शब्दों का अर्थ पूछा जाने लगा है अब, ठीक है। शब्द शक्तियाँ जो है एक पोर्शन नया ऐड किया गया है, ठीक है, शब्द शक्तियाँ एक नया पोर्शन ऐड किया गया है। शब्द युग्म, ये सब चीज़ें जो हैं पूछे जाने लगी हैं, जो कि 2019 में थी, बाद में इसमें 20 में हटा दी गई थी। <clears throat> ये वाला निबंध वाले पोर्शन में भी कई सारे टॉपिक जो है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति वगैरह ये वाले टॉपिक वो हैं, कई सारे चेंजेस किए गए हैं, बहुत सारी चीज़ें नई ऐड कर दी गई हैं। लेकिन फिर भी देखा जाए मिला जुला तो आपका जो है सिलेबस बहुत अच्छा कर दिया गया है। इसमें बहुत ज़्यादा जो है अब वैसी त्रुटियां थी उनको हटा दिया गया है, इलेबोरेट कर दिया गया है, नई यूनिट कुछ ऐड की गई हैं, ठीक है। तो आज के लिए जो है इतना ही काफ़ी है। जो नेक्स्ट हमारा वीडियो आएगा वो उसमें हम आपको इसको जो प्रीलिम्स की यूनिट्स हैं उनमें क्या-क्या चेंजेस हैं, चेंजेस तो हम बता चुके हैं, उनमें क्या-क्या पढ़ना है, कहाँ से सोर्स रखना है, इसको हम बताएंगे। और भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। तो आप मेहनत करते रहिए। सिलेबस पुराने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, कुछ कुछ चीज़ें हैं, लेकिन नया तो पढ़ना पड़ेगा, नए बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ठीक है। तो thank you very much, all the best, धन्यवाद।